दोस्तों, बात कर रहे हैं तांबे के जग में पानी पीने के बेनेफिट्स के बारे में आपने बड़े बुझूरकों को देखा होगा कि वो हमेशा सुबा-सुबा उठकर सबसे पहले तांबे के गिलास या फिर लोटे में रखा पानी पीते थें जिसे वो रात को ही भर कर रख लिया करते थे लेकिन क्या आपने सोचा है कि वो क्यों काच या फिर स्टिल के नहीं बलकि सिर्फ तामबी के बरतन में ही पानी पिया करते थे दोस्तों इससे बॉड़ी को बहुत बेनिफिट्स होते हैं पेट लिवर और किडिनी सभी को बनाता है आई देखते हैं तामबी के बरतन में रखा हुआ पानी पिने से हमें क्या-क्या फायदे होते हैं दोस्तों यह जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर करते ना आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन आप करता है और हमारे सभी हेल्थ और ब्यूटी टिप्स क पारमोन को कंट्रूल करता है इसे थायरेट का खत्रा तलता है दोस्तों तामबी के बरतन में रखा हुआ पानी में आप आधा नीमूनी चोर लें और उसमें थोड़ा सा काला नमक और जीरा पौडर मिलाकर रोजाना सुभा पिए इससे आपकी डाइशन की समस्या ठीक हो ज पसकीन कई गुना जवाँ हो जाती है और सुन्दरता बढ़ जाती है तामबे के बरतन में कम से कम आठ घंटे रखे पानी को पीने से इनिमिया और खोन की कमी दूर होती है इसमें मौजूद कौपर आपके श्रीर में खोन की कमी को दूर करने में कारगर साबित होता है इस उम्री के असर को कम करने के साथ साथ कैंसर से लडने में भी सहायक होता है इस बरतन में रखे पानी पीने से वजन भी कम होता है तामबे में एंटी बैक्ट्रियल गुन पाए जाते हैं जो पानी में मौजूद खराब बैक्ट्रिया को खत्म करके डाइरिया, लूज मोशन और पीलिया जैसी बीमारियों से बचाता है तामबे में मौजूद एंटी बैक्ट्रियल गुन खाओ को भरने में हेलफूल होते हैं दोस्तों तामबे के बरतन में रखे पानी को पीने से बालों का जड़ना भी कम होता है तामबे के बरतन में रखे पानी में एक प्रकार का साफ करते रहें, क्योंकि इसमें हरे रंग की परच जम जाती, जिसे कॉपर ऑक्साइट कहा जाता है, अगर हरे रंग की परच जम गई हो तो फिर उस पाने को पीने का कोई फायदा नहीं मिलेगा, तो इसलिए तांबे के बरतन को हमेशा साफ रखें, तांबे के बरतन को कभी को करना क्या है कि तांबे के एक जग में पानी भरका रख दीजे और इसे करीब दस दिन तक ऐसे ही रहने दीजे दस दिन के बार फिर उस पानी को एक किसी बरतन में निकाल दीजे और उसमें आधा निम्बू का रस डाल दीजे निम्बू हमारे स्कीन से डेट सेल्स को निकाल में भी मदद करता है बढ़ति उ flatter के साथ निकलने वाले छूरियों को कम करता है इसके लावा हमारे चाहरे के डाक धब्ब्र को भी हटाने में मदद करता है अब इस पानी को स्प्रिय बॉटल में डाल धीकिजे इसे दीन में दो बार अपने चाहरे म West Trade करने के बाद हलके हातों से मसाज की जे से एक यह विर्ट घंटे तक चहरे पर ऐसे ही लगा रहने दे जब आप इसा करें गे कि आपके टार्क युद्वर रिंकल्स धिरे-धिरे हटने लगए चाह profits निखरने लग enclosure पर हमें ताज़कीosta Walmart में कॉपर की कमी भी पूरी होती है दोस्तों तांबे में मौझूद एंटि ऑक्सिदेंट चेहरे के फाइन लाइन्स और ज्ञाईयों को खत्म करता है यह फाइन लाइन्स को बढ़ने वाले सबसे बड़े कारण यानि की फ्री रेडिकल से बचा कर स्कीन पर एक सुरक्षा ल